जय हिंद दोस्तों, Rakshit khanna के इस चैनल में आपका स्वागत है। दोस्तों आज के इस वीडियो में मैं आपको एक जबरदस्त जानकारी दूंगा और ये जानकारी जुड़ी है डीएडीआर के एरियर के बारे में। जी हां दोस्तों, आज एक परसेंट या फिर दो परसेंट पेंशनर्स को sparsh की तरफ से डीआर का एरियर मिला है तीन महीने का। अब आप सोच रहे होंगे कि मैं ऐसा क्यों बोल रहा हूं, क्योंकि दोस्तों पेंशनर ने खुद मुझे मैसेज करके बताया कि सर sparsh की तरफ से डीआर का एरियर हमें मिला है तीन महीने का। तो दोस्तों मैं आपको इसी के बारे में विस्तार से समझाऊंगा और इसी को लेकर मैंने पीसीडीए sparsh से भी बात करी थी कि अगर इनको मिल गया तो फिर बाकी पेंशनर को कब मिलेगा। तो दोस्तों ये वीडियो आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट होने वाला है, इसलिए इस वीडियो को आप पूरा देखेगा। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले एक छोटी सी गुजारिश भी कर रहा हूं, अगर आप पहली बार मेरा चैनल देख रहे हैं या फिर वीडियो देख रहे हैं तो आप मेरा चैनल सब्सक्राइब भी कर सकते हैं, जिसका नाम है Rakshit khanna, क्योंकि ऐसी जानकारियां, नई जानकारियां आपको मिलती रहती हैं इस चैनल के माध्यम से और पेंशन से जुड़ी जो प्रॉब्लम आती है उसका भी सोल्यूशन किया जाता है टाइम टाइम पे। चलिए दोस्तों विस्तार से जानकारी लेते हैं। दोस्तों आज मेरे पास दो मैसेज आए पेंशनर के। सबसे पहले पेंशनर ने व्हाट्सएप पे मुझे ये मैसेज भेजा और ये मैसेज है एक क्रेडिट मैसेज जो sparsh की तरफ से भेजा गया, जिसमें लिखा है कि तीन महीने का डीआर का एरियर पेंशनर के खाते में डाला गया है। कितने रुपए? दो हजार पचपन रुपए। जी हां दोस्तों, फिर मैंने सोचा कि जब मैं sparsh पीसीडीए से बात करता था पहले तो वो मुझे बताते थे कि अभी आप थोड़ा वेट करिए, यानी तीन चार दिन बाद या फिर तीस अप्रैल से पहले आपको डीआर का एरियर मिल जाएगा। अगर ऐसी बात है तो फिर आज पेंशनर के खाते में डीआर का एरियर क्यों दिया गया? तो दोस्तों इसके बारे में मैंने पीसीडीए sparsh से बात करी, बल्कि इन्हीं की डिटेल मैंने पेंशनर से ली और फिर मैंने पेंशनर बनकर पीसीडीए sparsh से बात करी। तो दोस्तों पीसीडीए sparsh ने बताया कि अभी आपका एरियर प्रोसेस में नहीं हुआ है, यानी हमें इसकी जानकारी नहीं है। फिर मैंने पीसीडीए sparsh को बोला कि मैं आपको अमाउंट बता रहा हूं जो पेंशनर के खाते में आया, कितना? दो हजार पचपन रुपए। फिर दोस्तों उन्होंने मुझे बताया कि हाँ ये दो हजार पचपन रुपए प्रोसेस में थे और पेंशनर के खाते में दिए गए हैं। तो इसका मतलब है कि आज एक परसेंट या फिर आधा परसेंट पेंशनर को डीआर का एरियर मिला है sparsh की तरफ से। अभी हर एक पेंशनर को डीआर का एरियर नहीं मिला है, यानी जो आपका डीआर का एरियर है तीन महीने का वो शेड्यूल्ड है अप्रैल में देने के लिए, यानी तीस अप्रैल से पहले हंड्रेड परसेंट आपके खाते में डीआर का एरियर आ जाएगा। जी हां दोस्तों, आपका जो एरियर है वो शेड्यूल कर दिया गया है अप्रैल के महीने में, तो दोस्तों तीस अप्रैल से पहले आपको मिल जाएगा। फिर दोस्तों मेरे पास एक और मैसेज आया और ये आया था यूट्यूब पर, जिसमें लिखा है d a arrear three month received today sparsh। ये भी एक पेंशनर का मैसेज है जिसमें उन्होंने बताया कि sparsh ने तीन महीने का डीआर का एरियर दे दिया। लेकिन दोस्तों जो पहला वाला मैसेज था ये पूरा मैसेज, इनका टोटल एरियर दिया दो हजार पचपन रुपए। इनका जो रैंक था वो था सिपाही, इनकी बेसिक है सत्रह एक सौ तीस। तो दोस्तों मैंने इनका कैलकुलेट करा डीआर का एरियर, तो इतना ही बनता है दो हजार पचपन रुपए, यानी सत्रह एक सौ तीस का चार परसेंट, और फिर जो अमाउंट आता है वो आता है सिक्स एटी फाइव, और अगर आप उसका मल्टीप्लाई करेंगे थ्री से तो आता है दो हजार पचपन रुपए, और यही इनके खाते में आया है। तो दोस्तों हर एक पेंशनर को अभी डीआर का एरियर नहीं मिला है, मैं आपको पहले ही बता रहा हूं, अभी हर एक पेंशनर को डीआर का एरियर नहीं मिला है। लगभग 95% या फिर 98% हो सकते हैं जिन पेंशनर को डीआर का एरियर नहीं मिला है। आपको थोड़ा यहां पे वेट करना होगा। आपका जो शेड्यूल्ड है डीआर का एरियर जो आपके खाते में आएगा वो अप्रैल के महीने में ही आएगा, यानी 30 अप्रैल से पहले आपको डीआर का एरियर मिलेगा। तो दोस्तों जब मैंने sparsh पीसीडी से बात करी तो उन्होंने यही बताया कि हो सकता है कि आ गया हो, हो सकता है कि आ गया हो। फिर मैंने बोला आप कंफर्म बताइए, तो फिर मैंने उन्हें अमाउंट बताया कि इतना पेंशनर के खाते में आया है। तो sparsh पीसीडी ने बताया कि हाँ यही अमाउंट प्रोसेस में लगा हुआ था और यही आपके खाते में आया। फिर मैंने पूछा बाकी पेंशनर्स के खाते में कब आएगा, तो उन्होंने बताया आगे आने वाले दिनों में, आगे आने वाले दिनों में पेंशनर के खाते में डीआर का एरियर आ जाएगा तीन महीने का। तो दोस्तों इसका मतलब है कि आपका डीआर का एरियर खाते में आना स्टार्ट हो गया है। तो दोस्तों अभी आपको भी नहीं मिला होगा डीआर का एरियर, अभी आपको नहीं मिला होगा। अगर आप comment भी करेंगे तब भी आप यही बोलेंगे कि हमें नहीं मिला, हमें नहीं मिला। हाँ दोस्तों आपको नहीं मिला, लेकिन आगे आने वाले दिनों में आपको भी डीआर का एरियर मिल जाएगा, यानी 30 अप्रैल से पहले या फिर 4-5 दिनों में, 6-7 दिनों में आपको भी डीआर का एरियर मिल जाएगा 100%। क्योंकि दोस्तों आज 1% या फिर आधा परसेंट उससे भी कम पेंशनर को डीआर का एरियर मिला है। और दोस्तों ये है वो प्रूफ, प्रूफ मैं आपको दिखा रहा हूं। जी हाँ दोस्तों, पेंशनर ने आज मुझे ये मैसेज भेजा था। तो दोस्तों अगर आप पीसीडीए sparsh से भी पूछेंगे अपने डीआर के एरियर के बारे में जानने के लिए, तो दोस्तों वो भी आपको बोलेंगे कि आगे आने वाले दिनों में आपको डीआर का एरियर मिल जाएगा, आप थोड़ा अभी वेट करिए, आपको डीआर का एरियर मिल जाएगा कुछ दिन में। जी हाँ दोस्तों, ये 100% करेक्ट न्यूज है। तो दोस्तों यही जानकारी देने में आया था, क्योंकि पेंशनर यहाँ पे खुद लिख रहे हैं सर ये डीआर का एरियर आया है आज sparsh से तीन महीने का। तो दोस्तों मुझे बहुत खुशी हुई, अगर इनको मिला है तो फिर आपको भी धीरे धीरे मिल जाएगा आगे, लेकिन हर एक को नहीं मिला, ये मैं आपको पहले ही बता रहा हूं, हर एक को अभी नहीं दिया गया है। तो दोस्तों यही जानकारी मैं आपको देने आया था। वीडियो आपको अच्छा लगता है तो वीडियो को लाइक करें और इस चैनल को आप सब्सक्राइब कर सकते हैं, क्योंकि ऐसी जानकारी आपको मिलती रहती है इस चैनल के माध्यम से। Thank you so much.